नमस्कार दोस्तों, टेक्निकल हेल्प टीम चैनल पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपको इस वीडियो में एक वोटर का वोटर लिस्ट में जो डिटेल है उसको आपको बता रहा हूँ। मैंने हंजा देवी वाइफ ऑफ कालू सिंह, इसके एपिक नंबर है आर जे ऑब्लिक अठारह ऑब्लिक डेढ़ सौ ऑब्लिक अट्ठाईस इकतीस चौबीस। इसके आप मकान नंबर देख सकते हैं चार है, और इसके जो सीरियल नंबर हैं वो मैं आपको बता रहा हूँ। आप सीरियल नंबर देख लें कि ये जो सीरियल नंबर है बाईस, इस सीरियल नंबर से मैंने इस एपिक कार्ड का वेरिफिकेशन मैंने कर दिया है। मैं आपको यहाँ पे get the list of verified electors EPIC number की बताने वाला हूँ, लेकिन मैं आपको एक दूसरी बात बता रहा हूँ। मैंने इस आ, जो एपिक नंबर है इससे तो वेरिफिकेशन कर दिया है, लेकिन मेरे जो ये get the list of not verified electors EPIC number है, इसमें इसी इसी जो हंजा देवी वाइफ ऑफ कालू सिंह है, इसी के इसी सीरियल नंबर पर, इसी मकान नंबर पर दूसरे जो दूसरा जो एपिक कार्ड है वो जारी हो गया है जारी हो गया है। और उस एपिक कार्ड की जो सीरीज़ है वो मैं आपको बताने वाला हूँ। यहाँ get the list of not verified electors EPIC number, यहाँ आप देख सकते हैं कि ये NBQ दूसरे नंबर पर है, NBQ बारह तिरानवे नौ सौ बानवे, ये जो एपिक नंबर है ये इसी हंजा देवी वाइफ ऑफ कालू सिंह इसको जारी हो गए हैं NBQ सीरीज़ से। अब आपको ये जो एपिक नंबर, अगर आपके भी ऐसी समस्या है तो आपको इस NBQ ऑब्लिक ये जो NBQ वाली सीरीज़ के एपिक नंबर हैं, इन सभी एपिक नंबर को भी, इन सभी एपिक नंबर का भी आपको वेरिफिकेशन करना है। इसका कारण और इसका जो सबूत है, प्रूफ, मैं आपको लाइव इलेक्शन कमीशन का ही आपको एक प्रूफ बताने वाला हूँ। मैं पहले तो इसके जो आर जे ऑब्लिक अट्ठारह ऑब्लिक डेढ़ सौ ऑब्लिक अट्ठाईस इकतीस चौबीस है, इसके एपिक नंबर यहाँ वेरीफाइड एपिक, ये आप ऊपर देख सकते हैं कि EPIC number of verified electors, यहाँ आपको इसके एपिक नंबर मैं पहले आपको बता रहा हूँ। आप देख लें कि मैंने इसका एपिक नंबर का जो वेरिफिकेशन है वो कर दिया। यहाँ देख सकते हैं आर जे अट्ठारह ऑब्लिक डेढ़ सौ ऑब्लिक अट्ठाईस इकतीस चौबीस, यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे ये इसके एपिक नंबर है और एपिक नंबर वेरिफिकेशन मैंने इसका कर दिया है। लेकिन अब मैं आपको बताने वाला हूँ कि इसके जो इसका वेरिफिकेशन नए एपिक नंबर से क्यों करना। मैं यहाँ से सीधा बैक जा रहा हूँ। इसके बाद आपको गूगल पे जाना है। गूगल पे जाके सर्च करें search name in electoral roll. उसके बाद आपको यहाँ, इसके बाद यहाँ E C I voter information electoral roll search dot in यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ आपको पहचान पत्र क्रम द्वारा खोज सर्च बाय एपिक नंबर यहाँ पे क्लिक करना है। उसके बाद आप यहाँ पे इसके जो दोनों एपिक नंबर है उन दोनों एपिक नंबर से आपको इसकी डिटेल सर्च करनी है। मैं पहले यहाँ आरजे वाले एपिक नंबर से इसकी डिटेल सर्च कर रहा हूँ।
मैंने इसके एपिक नंबर डाल दिए हैं आरजे वाले, और अब मैं इसको सर्च कर रहा हूँ। आप यहाँ सर्च पे क्लिक करें। अब यहाँ आप देख सकते हैं number of record found zero, यानी इस जो आर जे ऑब्लिक अट्ठारह ऑब्लिक डेढ़ सौ वाली सीरीज़ के जो इसका एपिक नंबर था उसका इलेक्टोरल रोल में मुझे इसकी डिटेल नहीं मिल रही है। मैंने यहाँ सर्च किया है, बार बार सर्च करके देखा, लेकिन इसमें इसकी इस एपिक नंबर से इसका जो मतदाता सूची में इसका नाम नहीं है। अब मैं इसके दूसरे जो एपिक नंबर जारी हुए हैं NBQ, उससे सर्च करके देखता हूँ। अब मैंने इसके दूसरे एपिक नंबर डाल दिए, आप यहाँ से देख सकते हैं। इसके बाद मैं इसको यहाँ से सर्च कर रहा हूँ। ये देखिए, इसके जो नए जो एपिक नंबर जारी हुए हैं उससे इसकी डिटेल इलेक्टोरल रोल में मिल रही है। यहाँ आप देख सकते हैं इसकी डिटेल, हंजा देवी, इसके नए एपिक नंबर है, पुराने एपिक नंबर से इसकी डिटेल इलेक्टोरल रोल में नहीं मिल रही है। इसके हस्बैंड का नाम कालू सिंह देख सकते हैं और इसके मतदाता सीरियल क्रमांक 22। इसका मतलब वोटर लिस्ट में जो मेरे पास हार्ड कॉपी है उसमें तो इसके 22 सीरियल नंबर पर पुराने वाले एपिक नंबर शो हो रहे हैं, और अभी जो जो इलेक्टोरल रोल की जो इन्फॉर्मेशन है राष्ट्रीय मतदाता पोर्टल पर, इस पर ये जो नए एपिक नंबर इसको जारी हो चुके हैं। और ये जो अपडेट आई है, ये अपडेट 21 अक्टूबर 2019 को आई है, यानी अभी वर्तमान में जो इलेक्टोरो इलेक्टोरल रोल ऑनलाइन है उस इलेक्टोरल रोल में इसके हंजा देवी के ये नए एपिक नंबर ही है। इसका मतलब आपको पुराने वाले एपिक नंबर से अगर आपने इसका वेरिफिकेशन कर भी दिया तो आपको नए एपिक नंबर से इसका वेरिफिकेशन करना पड़ेगा। और पुराने वाले जो एपिक नंबर है उसको आपको डिलीट करने की भी आवश्यकता नहीं है, क्योंकि उसके इलेक्टोरल रोल में उसके पुराने वाले एपिक नंबर अब नहीं है। मेरे ऐसे 10 वोटर थे, उन दसों वोटर के मैंने आर जे अट्ठारह ऑब्लिक डेढ़ सौ वाली सीरीज़ से मैंने उनकी यहाँ इलेक्टोरल रोल में सर्च करने की कोशिश की, लेकिन उसकी एक भी वोटर का आर जे ऑब्लिक अट्ठारह ऑब्लिक डेढ़ सौ वाली सीरीज़ से उसकी ऐसी डिटेल जो है वोटर इन्फॉर्मेशन मुझे नहीं मिली। लेकिन सभी ऐसे सभी वोटर की NBQ वाली जो सीरीज़ है उससे इनकी जो डिटेल है मुझे यहाँ मिल चुकी है। आप यहाँ देख सकते हैं कि ये जो अपडेट है इक्कीस अक्टूबर इक्कीस अक्टूबर 2019 की है। 21 अक्टूबर अब आपके सामने जो वोटर लिस्ट आएगी, इससे इससे आप इस तरीके से समझ सकते हैं कि भविष्य में आपको जब नई वोटर लिस्ट मिलेगी, इसमें आपके हंजा देवी वाइफ ऑफ कालू सिंह के आर जे ऑब्लिक अट्ठारह ऑब्लिक डेढ़ सौ वाली सीरीज़ का एपिक नंबर आपका बाईस नंबर सीरियल नंबर पर ये एपिक नंबर शो नहीं होगा। और भविष्य में जो आपके सामने वोटर लिस्ट आएगी उसमें NBQ वाला जो एपिक नंबर है वो आपके सामने वोटर लिस्ट में होगा। इसलिए आपको जो पुराना जो एपिक नंबर है RJ/18/150 वाले जो एपिक नंबर वाले सीरीज़ वाले ऐसे अगर वोटर हैं तो उनके फॉर्म नंबर सात भर कर देने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि वोटर जो लिस्ट है, इलेक्टोरल रोल जो ऑनलाइन है अभी, उसमें इनका नाम वैसे ही जो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया है उसने हटा दिया है। अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा है तो अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करें, वीडियो को लाइक करें और हमारे channel technical help team channel को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.